साथियों, जीवन के विपरित समय में हमारा होसला, हमारी इच्छा सकती, किसी भी परिस्थिती को बदल देती है, अभी हाल ही में मैंने मिडिया में एक ऐसी स्थोरी पड़ी, जिसे मैं आप से जरूर शेर करना चाहता हूँ, यह कहानी है, मुरादाबाद के हमीरपूर गाउं में रहने वाले सल्मान की, सल्मान जन्म से ही दिव्यान है, उनके पैर उन्ने साथ नहीं देते हैं, इस कठनाई के बावजुद भी उन्होंने हार नहीं मानी, और खुद ही अपना काम शुरू करने का फैसला किया, साथी ये भी निश्चे किया, कि अब वो अपने जैसे दिव्यान साथियों की मदद भी करेंगी, फिर क्या था, सल्मान ने अपने ही गाउं में चपल और डिटरजन बनाने का काम शुरू कर दिया, देखते ही देखते ही उनके साथ तीस दिम्यां साथी जुड़ गए, आप ये भी गौर करिए, कि सल्मान को खुद चलने में दिक्कत थी, टिगनोने ने दूसरों का चलना आसान करने वाली चपल बनाने का फैसला किया, खास बात ये हैं कि सन्मान ने साथी दिम्यांग जनों को खुदी ट्रेनिंग दी, अब ये सब मिलकर मैनिफेक्टरिंग भी करते हैं और मार्केटिंग भी, अपनी महनत से इन लोगों ने न केवल अपने लिए रोजगार सुनिशित किया, बलकि अपनी कमपनी को भी प्रफिट में पहुचा दिया, अब ये लोग मिलकर दीन भर में डेड़ सो जोड़ी चपने तयार कर लेते हैं, इतना ही नहीं, सलमान ने इस साल सो और दिव्यांगों को रोजगार देने का संक्रभ भी लिया है, मैं इन सब के होसले उनके उद्यम्सिलता को सैलिट करता हूँ,